इंदौर में बदमाशों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। अब बदमाशों में खाकी का खौफ भी खत्म हो रहा है। इसकी बानगी राऊ के टीही फाटक पर देखने को मिली। यहाँ एक हेड कांस्टेबल बदमाश की तलाशी ले रहा था, तभी उसने चाकू से पेट पर हमला कर दिया। दूसरे कांस्टेबल ने पीछा कर उसे दबोचा तो उस पर भी हमला किया और फरार हो गया। ये सारा घटनाक्रम उस वक्त हुआ जब शाम से रात तक दोनों एसपी सहित पूरा पुलिस फोर्स सड़कों और चौराहों पर चेकिंग कर रहा था। पुलिस के मुताबिक राऊ थाने के हेड कांस्टेबल मोहम्मद अमीन और कांस्टेबल अजय सिंह चेकिंग कर रहे थे। एक रेस्टोरेंट संचालक से उन्हें एक बदमाश के इलाके में घूमने की जानकारी दी। जब पुलिसकर्मी दोनों बदमाश के पास पहुँचे तो वह भागने लगा। हेड कांस्टेबल अमीन ने दबोचा तो बदमाश ने चाकू से उनके पेट में वार कर दिया। इसके बाद पकड़ से छूटकर भागने लगा। इस दौरान कांस्टेबल अजय सिंह ने उसे दबोचा तो बदमाश उस पर भी वार कर पास में खेत में छुप गया। पुलिस की टीम देर रात तक आरोपी को खेतों में तलाशती रही, लेकिन बदमाश उनके हाथ नहीं आया। पुलिस के मुताबिक आरोपी नशे का आदी है और उसके सीसीटीवी फुटेज भी मिले हैं, जिसके आधार पर उसकी तलाश की जा रही है।
राऊ पीथमपुर रोड पे थाना राऊ की चेकिंग आज शाम को चल रही थी। उस दौरान एक चाय की गुमटी से सुनील नाम का व्यक्ति आया और उसके द्वारा पुलिस वालों को बताया गया वहाँ चेकिंग करने वाले जो व्यक्ति थे कि एक व्यक्ति है, कुछ संदेहास्पद लग रहा है और उसके पास कुछ हथियार वगैरह कुछ ऐसी चीज़ हो सकती है। इस पर से जो चेकिंग पे लगे हुए जवान और हेड कांस्टेबल थे उसको देखने के लिए गए। जैसे उसको पकड़ने का प्रयास किया तो उसके द्वारा किसी नुकीली चीज़ से वार किया गया और वार करके वो भाग गया वहाँ से। तो इसमें हमारे राऊ थाने के हेड कांस्टेबल अनीस और अजय, इन दो लोगों को चोट आई है उसमें से और दोनों भी इलाजरत हैं, उनकी स्थिति ठीक है और अभी उस संबंधित आरोपी की तलाश की जा रही है। पुलिस द्वारा घटनास्थल के आसपास के सभी सीसीटीवी फुटेज अभी देखे जा रहे हैं और आसपास लगातार अभी काफ़ी अधिक बल के साथ सर्चिंग भी की जा रही है और आरोपी को ढूँढने का प्रयास किया।
हमले में घायल हेड कांस्टेबल को चोइथराम हॉस्पिटल ले जाया गया, जहाँ उसकी हालत खतरे से बाहर है। लेकिन शहर में लगातार बदमाशों के बुलंद हौसले शहरवासियों के साथ ही अब पुलिस के लिए भी परेशानी का सबब बने हुए हैं।